आगे हम बात करेंगे तो आगे Chatra जिले की बात करेंगे। Chatra जिले का गांव है तेतरिया। नीलांचल नदी के पास बसे इस गांव में पहुंचने के लिए ना पक्की सड़क है और ना पुल। गांव में स्वास्थ्य केंद्र तक नहीं है और इसके बावजूद सरकार ने इस गांव को आदर्श गांव घोषित कर दिया है। दरअसल देश के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी रामनारायण सिंह ने इसी गांव में जन्म लिया था, लेकिन गांव को बुनियादी सुविधाओं से दूर रखकर सरकार ने न उनके साथ न्याय किया और न गांव के लोगों के साथ। देखिए रिपोर्ट।
Chatra जिले का तेतरिया गांव बारिश में तीन महीने टापू बन जाता है, क्योंकि नदी पर अब तक पुल नहीं बना। पुल तो दूर की बात है, गांव में पहुंचने के लिए सड़क तक पक्की नहीं है। नदी होने के बावजूद सिंचाई की व्यवस्था नहीं, हाई स्कूल है लेकिन पर्याप्त भवन नहीं है, स्वास्थ्य केंद्र नहीं है। गांव को मिला एम्बुलेंस महीनों से खराब पड़ा है। गांव में बुनियादी सुविधाओं की घोर कमी है, फिर भी सरकारी फाइलों में ये आदर्श गांव है।
टापू है, तीन महीना में हम लोग तो एकदम टापू में रहते हैं। किसी को भी डिलीवरी केस हो जाए बरसात में ना, तो उसका प्राण निकलना ही कोई सुविधा नहीं।
तेतरिया गांव आदर्श ग्राम होते हुए भी यहाँ कोई रोड नहीं है और नई नदी में पुल है। बहुत हम लोग दिक्कत से यहाँ जीवन बिता रहे हैं। और किसी प्रकार कोई आदमी बीमार पड़ गया रात में तो उसको ले जाने के लिए यहाँ का आदमी को सोचना पड़ता है।
देश के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी और आजाद भारत के पहले सांसद बाबू राम नारायण सिंह का ये गांव है। बाबू नारायण सिंह को छोटा नागपुर केसरी भी कहते थे। यही वजह है कि साल दो हज़ार बारह में तब के उप मुख्यमंत्री सुदेश महतो ने तेतरिया गांव को आदर्श ग्राम घोषित किया था। कागजों पर बहुत काम हुआ, लेकिन गांव विकास की राह ताकता रहा। बाबू राम नारायण सिंह की पुण्यतिथि पर जब अधिकारी गांव में औपचारिकता निभाने पहुंचे तो लोगों का गुस्सा फूट पड़ा।
बगल में एक पू, पू नदी है, उसमें पुल नहीं है, आने जाने का बहुत मुश्किल है। आदर्श गांव के नाम पर केवल कागज में बात हुआ है, यहाँ धरातल पर कुछ नहीं हुआ है आदर्श गांव के। सड़क वो तो अभी है नहीं, यहाँ पगडंडी के सहारे हम लोग आते जाते हैं। बगल में अभी हमारा सात आठ किलोमीटर दूर प्रखंड कार्यालय है, वहाँ जाने में आदमी को बहुत मुश्किल होता है। दस किलोमीटर बारह किलोमीटर घूमना पड़ता है और बरसात के दिन में तो और भी मुश्किल है, जा नहीं पाएगा आदमी। अस्पताल मिला उनके नाम पर यहाँ कुछ काम नहीं हुआ। इस राम नारायण बाबू के नाम पर, छोटा नागपुर केसरी जिनको कहा जाता था, उनके नाम पर कागज पर केवल फूल माला चढ़ रहा है और धरातल पर उनके नाम पर कोई काम नहीं हुआ उनके गांव पर, गांव में जहाँ जन्मस्थली है।
मंत्री जी बोलते हैं कि एक करोड़ कितना करोड़ के सड़क चल रहा है, पर तेतरिया गांव देख लीजिए, आदर्श ग्राम तेतरिया है। यहाँ आने जाने के लिए हम लोग कितना मुसीबत झेलना पड़ता है। अगर बरसात में कोई बीमार पड़ जाए तो समझिए कि उसको अगर जी रहा है तो अपना भगवान के भरोसे। रास्ता का बहुत दिक्कत है, नदी में न पुलिया है, अगर पुलिया पानी मार दिया तो नदी में जाएंगे तो बह जाएंगे, इधर रास्ता में जाएंगे तो गिर के एक्सीडेंट हो जाएगा।
अगर नदी में पुल बन जाए तो हम लोग बहुत वेस्ट हो जाएंगे। तब हम लोग के कहा जाएगा कि आदर्श ग्राम तेतरिया है, तो हम लोग मानेंगे कि आदर्श ग्राम तेतरिया। अभी तो खाली नाम है आदर्श ग्राम के।
पूर्व का एन एच निन्यानवे से मात्र पाँच सौ मीटर की दूरी पर है, लेकिन बीच में एक लीलाजन नदी है। लीलाजन नदी में बाढ़ आ जाने के बाद ये गांव लगभग टापू बन जाता है। प्रखंड मुख्यालय या फिर मुख्य सड़क तक जाने के लोगों को चार से पाँच किलोमीटर की दूरी तय करनी पड़ती है। सड़क कच्ची होने के कारण लोग माने रेंग कर जाते हैं।
अगर यहाँ अगर बीमार पड़ जाए कोई लेडीज और बच्चा अगर होना है या कुछ होना है तो रास्ते में दम तोड़ देगी, गाड़ी पलट जाएगा रास्ता में, कहाँ गिरे कोई ठिकाना नहीं है।
तो सर को बहुत बहुत धन्यवाद। के रूप में हमारे साथ रांची से चल के आए श्री सुनील कुमार सिंह खोरी के रहने वाले हैं। आपका आपका भी कुछ बाबा के बारे में व्याख्यान हो जाए।
और यहाँ हाई स्कूल है लेकिन एक भी शिक्षक या महिला नहीं है। यहाँ के लड़की लोग पढ़ती रहती है, मैट्रिक तक है, कोई व्यवस्था यहाँ नहीं है। और सारा टीचर आते हैं, कोई हंटरे से, कोई जोरी से, कहीं से, और कोई टाइम पर स्कूल नहीं लोग करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद भाई संतोष सिंह जी।
यहाँ के चार गो पारा शिक्षक टीचर हैं, उसी पर स्कूल चल रहा है।
ये नदी ही गांव के लिए सड़क है, ये नदी ही गांव के लिए पुल है। बारिश में जब नदी का बहाव तेज होता है तो गांव पूरी दुनिया से कट जाता है। गर्भवती महिलाओं को अस्पताल पहुंचाना बड़ी चुनौती बन जाती है। आदर्श गांव की ये स्थिति है तो सामान्य गांवों को पूछने वाला कौन होगा। सरकार घोषणाएं करके अपनी जिम्मेवारी निभा लेती है, अफसर घोषणाओं को कागजों में दर्ज कर अपनी जिम्मेवारी पूरी कर लेते हैं, लेकिन गांव और ग्रामीण इसी तरह सालों से ठगे जा रहे हैं।
स्वतंत्र भारत के स्वतंत्रता सेनानी और स्वतंत्र भारत के पहले सांसद बाबू राम नारायण सिंह का यह घर है। यह स्थल जहां बाबू राम नारायण सिंह ने जन्म लिया था और उनकी मौत भी हुई। आज ये गांव को बाबू राम नारायण सिंह के नाम पर यहां का बाल संसद समेत अन्य कई यहां कार्यक्रम किए जाते हैं। लेकिन आज एक बड़ा सवाल है कि इस पहले स्वतंत्र भारत के पहले सांसद के जो पैतृक आवास है, आज वहां मूलभूत सुविधाएं नहीं पहुंच रही है। खबर संकलन के दौरान लोगों ने कहा कि यदि जिला प्रशासन या सरकार इस पे बांध बना देती है या पुल का निर्माण कर देती है तो निश्चित मानिए तेतरिया के लोग अपने प्रखंड मुख्यालय और जिला मुख्यालय से जुट जाएंगे। साथ ही लोगों ने कहा कि यहां के लोग कृषि पर आधारित हैं। यहां के लोगों को अगर नीलांजना नदी से अगर बेहतर सिंचाई की व्यवस्था उपलब्ध करा दी जाए तो निश्चित मानिए यहां के जो लोग हैं वो सोना उपज करेंगे। अपने कैमरा पर्सन प्रज्वल मिश्रा के साथ Chatra से अनुज कुमार पांडे, धन्यवाद।
और इसी खबर पे और भी ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी अनुज हमारे साथ बने हुए, उनका रुख करेंगे। अनुज, देखिए आदर्श गांव इसे घोषित किया गया था, लेकिन ऐसा कैसा आदर्श गांव जहां अभी तक सुविधाएं जो है नहीं पहुंची हैं, क्या कुछ जानकारी आपके पास?
बता दें आपको कि Chatra जिले का एक गांव है तेतरिया, जहां नीलांचल नदी के पास बसे इस गांव में पहुंचने के लिए ना पक्की सड़क है और ना पुल। गांव में स्वास्थ्य केंद्र तक नहीं है और इसके बावजूद सरकार ने इस गांव को आदर्श गांव घोषित कर रखा है। दरअसल देश के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी रामनारायण सिंह ने इसी गांव में जन्म लिया था, लेकिन गांव को बुनियादी सुविधाओं से दूर रखकर सरकार ने ना उनके साथ न्याय किया और ना गांव के लोगों के साथ। और इसी खबर पर और भी ज्यादा जानकारी के लिए हमारे सहयोगी अनुज पांडे हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ चुके हैं। अनुज, देखिए Chatra में एक ऐसा गांव है जिसे आदर्श गांव घोषित किया गया था, लेकिन आदर्श गांव घोषित करने के बावजूद भी ना वहां तक मूलभूत सुविधाएं पहुंची हैं, ना सड़क है अच्छी, ना पुल है। क्या कुछ जानकारी आपके पास?
देखिए अंकिता, सरकार कई योजनाएं करती है लेकिन योजनाएं धरातल पर पूरी तरह नहीं पहुंच पाती है। ये पूरी तरह चरितार्थ कर रहा है Chatra का ये स्थल। ये वो स्थल है जहां पे यहाँ के आ, हमारे देश आजादी के बाद पहली बार सब यही के आ, आ, एक व्यक्ति बने थे और बाद में वो स्थल को दो हज़ार बारह में एक आदर्श ग्राम बनाया गया। अब देख लीजिए अंकिता, आदर्श ग्राम बनाने के बाद जो सुविधाएं मिलनी चाहिए, जिस आदर्श ग्राम बनाया गया, वो सुविधाएं ऐसे गांव जो है सो कोसों दूर है। आज कह सकते हैं कि उस गांव तक पहुंचने के लिए आपको कहीं ना कहीं एक तालाब से गुजर जाना पड़ेगा। आप समझ सकते हैं कि वहां की जो विकास योजना।
जी अनुज, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप नजर बना के रखिएगा, हम आपसे लगातार अपडेट लेते रहेंगे। तो बता दें आपको कि Chatra में एक ऐसा गांव जहां पर यह वादा किया गया था कि आश्वासन दिया गया था कि वहां पे मूलभूत सुविधाएं पहुंचाई जाएगी। जिस तरीके जिस तरीके से हमारे सहयोगी अनुज ने भी बताया कि वहां पे चलने के लिए ना तो अच्छी सड़क है और ना ही पुल, जिसकी वजह से लोगों को परेशानी भी होती है। तो देखने वाली बात हुई कब प्रशासन की नींद खुलती है और इस गांव में उचित और कह सकते हैं कि जो सुविधाएं हैं वो पहुंचाई जाती है।